Namaskaar Doosto...Trending Tech channel में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है अमन। टेक न्यूज़ के इस फ्रेश एपिसोड में मैं आपके लेकर आया हूं बहुत ही कमाल की टेक न्यूज़। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जहां पर सबसे पहले खबर की बात करते हैं सैमसंग गैलेक्सी A7 को लेकर। दोस्तों अमेज़न पर इसका टीज़र निकल कर सामने आया है, जिससे पता चलता है कि ये स्मार्टफोन जल्दी लॉन्च होगा इंडिया में। जैसा कि आपको पिक्चर में दिखाया गया है कि इसका लेआउट कुछ ऐसा होगा। सामने की तरफ हमें 10.7 इंच की बड़ी डिस्प्ले देखने को मिलेगी, जिसके ज़रिए आप गेमिंग और एंटरटेनमेंट दोनों का मज़ा ले सकते हैं। दोस्तों बताया जाता है कि इसमें आपको काफ़ी स्लिम डिज़ाइन देखने को मिलेगा। स्लिम डिज़ाइन होने के बावजूद भी इसमें आपको काफ़ी बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि अच्छी बात है। दोस्तों अगर हम बात करें इसके फीचर की, तो दोस्तों इसमें आपको क्वाड स्पीकर देखने को मिलेंगे विद डॉल्बी एटमॉस के साथ, जो कि अच्छी बात है। बाकी दोस्तों देखना यही है ये टैबलेट कब लॉन्च होगी, किस प्राइस में लॉन्च होगी, क्या आप इसके लिए इंटरेस्टेड हो, मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो जहां पर बात करते हैं अगली खबर को लेकर नोकिया की तरफ से। दोस्तों Nokia 9.3, 7.3 और साथ में 6.3 ये तीनों स्मार्टफोन नवंबर मंथ में लॉन्च होंगे। दोस्तों अगर हम बात करें जहां पर Nokia 9.3 की, बताया जाता है कि ये स्मार्टफोन फ्लैगशिप लेवल का होगा, जिसमें आपको 120 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें डिस्प्ले की, तो दोस्तों इसमें आपको 120 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले देखने को मिलेगी और ऑन the back side आपको 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने को मिलेगा, जिसके ज़रिए आप 8K video recording कर सकते हैं। उसके बाद बारी आती है Nokia 6.3 की। बताया जाता है कि इसमें आपको सामने की तरफ 6.2 इंच की फुल HD plus display देखने को मिलेगी, जो कि अच्छी बात है। अगर हम बात करें हार्डवेयर की, तो बताया जाता है कि इसमें आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 670 या 670 चिपसेट देखने को मिलेगा और साथ में आपको 4000 मिली एम्पियर की बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि अच्छी बात है। उसके बाद बात करते हैं जहां पर Nokia 7.3 की। दोस्तों इसमें आपको 6.5 इंच की फुल HD plus display देखने को मिलेगी और इसमें आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 690 चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि अच्छी बात है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि ये तीनों स्मार्टफोन नवंबर मंथ में लॉन्च हो गए। बाकी देखना यही है कि ये स्मार्टफोन किस प्राइस में लॉन्च हो गए, क्या आप इसके लिए इंटरेस्टेड हो, मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो जहां पर बात करते हैं अगली खबर को लेकर, Realme Q series को लेकर बताया जाता है कि जहां पर Realme की तरफ से Q मॉडल का स्मार्टफोन आ सकता है। इस स्मार्टफोन की अगर हम बात करें डिस्प्ले की, बताया जाता है कि इसमें आपको 6.4 इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी इंटीग्रेटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ, जो कि अच्छी बात है। दोस्तों र्यूमर बता रहे हैं कि इसमें आपको डुअल बैटरी देखने को मिलेगी, जिसे आप 65 वाट से चार्ज कर सकते हैं, जो कि अच्छी बात है। जैसा कि आपको पिक्चर में दिखाया गया है कि इसका लेयर कुछ ऐसा होगा। ऊपर की तरफ हमें 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा और ऑन the back side आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसमें आपको 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, एट मेगापिक्सल का सेकेंडरी कैमरा और बाकी दोनों कैमरे टू मेगापिक्सल के होंगे और साथ में डुअल एलईडी फ्लैश लाइट देखने को मिलेगी, जो कि अच्छी बात है। बाकी अगर बात करें लॉन्च की तो कहा जाता है कि ये स्मार्टफोन थर्टीन अक्टूबर का लॉन्च होगा, जो कि अच्छी बात है। बस दोस्तों देखना यही है कि इसकी प्राइस क्या होगी और ये स्मार्टफोन इंडिया में कब लॉन्च होगा। क्या आप इसके लिए इंटरेस्टेड हो, मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों आज मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब थी, उम्मीद है फिर भी आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी, ये वीडियो ये टेक न्यूज़ पसंद आएगी। तो बस फ़िलहाल वीडियो में दोस्तों इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो लाइक और शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि मैं रोज़ाना आपके लिए ऐसी ही टेक वीडियोस लेकर आता रहता हूं। तो फिलहाल वीडियो में दोस्तों इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।